अस्सलाम वालेकुम बेटा, आज हम मेंडल्स के मुतालिक पढ़ेंगे, फिर आहिस्ता आहिस्ता हम कवर करते जाएंगे और मेंडल्स के लॉस पढ़ेंगे और उसे हम बहुत गौर से समझेंगे, उसकी बेसिक बातें समझेंगे और हम आपको समझाएंगे ताकि आपको आसानी से समझ आ सके। बेटा आप सबसे पहले तो ये है कि मेंडल्स के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि मेंडल कौन था, क्या ये साइंटिस्ट था या साइंटिस्ट नहीं था, और इसने किस तरीके से ये लॉस को इसने प्रमोट किया और आगे तक चला और लोगों ने इसके साथ कैसे इसके लॉस को उन्होंने तस्लीम किया, माना या नहीं माना। तो बेटा वीडियो को आपने शुरू से आखिर तक पूरा देखना है, वरना इसमें कोई भी बात अगर रह गई, मिस हो गई तो आप इसके प्रॉब्लम्स नहीं कर पाएंगे। प्रॉब्लम करने हैं आपने वीडियो को पूरा देखना है। और बेटा जी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को आप लाइक भी कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा और कमेंट्स भी कीजिएगा, ठीक है। शाबाश, ताकि जो भी वीडियो हम बनाएं फटाफट आपके पास पहुंचे, क्योंकि ये वीडियोस फेडरल बोर्ड की बुक से हैं। और आप ये जानते हैं कि नम्स का भी जो टेस्ट होगा हुआ था अभी, उसमें भी और आइंदा भी जो होगा अबाउट फिफ्टी परसेंट जो वो फेडरल के क्वेश्चन होते हैं, तो आपकी फेडरल की भी तैयारी हो जाएगी बहुत अच्छी, ठीक है बेटा। अभी हम पढ़ रहे हैं मेंडल्स को। मेंडल्स ने बेटा ये जो काम किया था अपने लॉस पर और डिफरेंट यानी पी पर काम किया था, डिफरेंट फ्लावर्स पर काम किया था, तो उसने क्या किया था, तकरीबन अट्ठारह सौ पचास से लेकर अठारह सौ साठ तक उसने काम किया। अब ये ग्रीगोर मेंडल है, ये देखें ये इनकी पिक है ग्रीगोर मेंडल। ये ऐसा ना समझे कि ये कोई साइंटिस्ट थे, ये साइंटिस्ट नहीं थे, बल्कि ये कौन थे, ये एक चर्च में थे, एक फादर होते थे, तो वहाँ से इनके बराबर में बहुत सारी जगह जो है वो खाली थी, प्लाट था, ज़मीन थी। उस ज़मीन पर इन्होंने डिफरेंट एक्सपेरिमेंट कर कर के अपने लॉज बनाए और इनका अपना इंटरेस्ट था, बहुत ज़्यादा कीन यानी इंटरेस्ट से इन्होंने वर्क किया था। तो उसके बाद जब इन्होंने वर्क किया तो जैसा कि आजकल होता है दुनिया में, बिल्कुल वैसा ही तब भी था। तो इन्होंने इनके वर्क को किसी ने माना नहीं, हालांकि इन्होंने साइंस साइंस की जो सोसाइटी थी उसके आगे भी रखा, ऑर्गेनाइजेशन के आगे भी रखा, उन्होंने भी नहीं माना। लेकिन फिर इनके वर्क को माना गया कब, जब इनकी डेथ को तकरीबन पंद्रह बीस साल हो गए, तो उसके बाद उन्होंने इसके काम को माना और फिर इनके काम को उन्होंने बुक्स में जो पब्लिश किया और इसके ऊपर ज़्यादा स्टडी की। मज़ीद मिलके थ्री साइंटिस्ट थे, उन्होंने मिलकर इस पर काम किया और फिर इसको प्रमोट किया और फिर पब्लिश किया इसको।
बेटा इसमें ये देखें कि हमने जो आपको बता रखा है, इसमें यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है कि क्या है, Mendel discover mechanism of inheritance. उसने इनहेरिटेंस की मैकेनिज़्म को डिस्कवर किया था कि इनहेरिटेंस किस तरह से होती है। Work with pea plant, pea plant का पर उसने काम क्यों किया? क्योंकि ये बहुत प्रोमिनेंट इसका फ्लावर होता है और ये आसानी से जनरेशन टू जनरेशन चलता रहता है। जब आर्टिफिशियल क्रॉसिंग ओवर की जाती है तो इसकी जनरेशन में एंड नहीं होता, जबकि दूसरे जितने भी प्लांट हैं उनकी जनरेशन ख़त्म हो जाती है, वो दोबारा से जनरेट नहीं हो सकते। इसने सबसे पहले क्या किया था, a plant produce all the offspring, यानी इसने प्लांट लिया और पी पर वर्क किया। फिर फर्स्ट स्टेप में इसने क्या किया, डेवलप the true. अब देखिए लफ्ज़ आया ट्रू। अब ट्रू मीन्स क्या है, आपको ये याद रखना है कि ट्रू मीन्स देखिए क्या होता है, हमने यहाँ लिखा है ताकि आप इसको याद रखें। देखिए लिखा हुआ है जो ट्रू होगा ना हम उसको प्योर भी कहेंगे। वो देखिए ऊपर लिखा है हमने, ये देखिए ये रहा प्योर, प्योर, प्योर को ट्रू कहेंगे। क्यों? क्योंकि ये होमोजाइगस होगा, यानी सेम होगा। Means capital T capital T means dominance, dominance, और या फिर क्या है रिसेसिव, रिसेसिव मीन्स ये ट्रू एक जैसे ही कैरेक्टर होंगे, ये होमोजाइगस होगा, ये प्योर कहलाएगा, ये ट्रू कहलाएगा। अब आपने क्या याद रखना है, आपने याद रखना है कि ये प्योर है और ये ट्रू है, इसे हम होमोजाइगस कहेंगे। इसमें सेम होगा टी टी यानी टॉल टॉल और स्मॉल टी और स्मॉल टी यानी ड्वार्फ, ठीक है। यानी ये क्या होंगे हमारे पास, ड्वार्फ होंगे मीन्स छोटे होंगे, छोटे कद के होंगे, या क्या है अगर राउंड होगा तो राउंड राउंड और फिर रिंकल रिंकल, तो ये हो गया प्योर, यानी दोनों गैमेट सेम हैं, एक जैसे हैं। इसके बाद देखिए उसी के नीचे हमने लिखा है कैपिटल टी और स्मॉल टी, ये क्या है हमारे पास, ये होगा हमारे पास हेट्रोजाइगस यानी different, capital and small. Heterozygous हमेशा बनता है हाइब्रिडाइजेशन के बाद, हाइब्राइड के बाद, ठीक है, ये आपको पता चल गया। इसके बाद देखिए आपने ये भी याद रखना है कि हमने यहाँ आपको लिख के दिखा रखा है कि फीनोटाइप, देखिए स्टूडेंट्स को ये बात समझ नहीं आती कि फीनोटाइप क्या है और जीनोटाइप क्या है। फीनोटाइप ये है कि वो देखने में टॉल नज़र आएगा और ये देखने में ड्वार्फ नज़र आएगा, ये बड़ा नज़र आएगा, ये छोटा नज़र आएगा देखने में, ठीक है। जीनोटाइप क्या है, उसके अंदर उसकी जो जीन है डोमिनेट, डोमिनेंस, डोमिनेंस दोनों, यानी डोमिनेट कैरेक्टर होंगे, T T and the small T T, ये होगा इसका, यानी टॉल का टी टी और ड्वार्फ का स्मॉल टी स्मॉल टी, ये होंगे, ठीक है। इसके बाद क्या है, ये तो हमने बताया कि आफ्टर ट्वेंटी ईयर्स इसके बेचारे के काम को माना गया था।
अच्छा जी, अब देखें यहाँ पर जब ये बात आपको पता चल गई है तो क्या बताया है, experimental work was develop true और प्योर, दोनों बातें हो गई, ट्रू भी है और प्योर भी है। Varieties a plant produce all offspring own phenotype. अब जब पहली क्रॉसिंग होगी ना बेटा, फर्स्ट क्रॉसिंग में याद रखें कि क्या बनेगा, तमाम बनेंगे capital T small T, capital T small T, capital small. अब जब किसी में भी एक भी कैपिटल, कैपिटल मीन्स क्या है, डोमिनेंस, एक कैरेक्टर भी अगर डोमिनेट करेगा तो वो क्या कहलाएगा, वो डोमिनेट कहलाएगा, वो रिसेसिव नहीं कहलाएगा। जैसे हम आपको ये बात यहाँ बता दें, फिर हम आगे चलते हैं। जैसा कि देखें ये पुनेट हमारे पास क्या है, पुनेट स्क्वायर है। इस स्क्वायर में देखिए हम आपको दिखा रहे हैं, ये देखें अब ये स्क्वायर में आपको नज़र आ रहा है, ये क्या है, round yellow, capital capital means ये प्योर है, राउंड येलो ये होमोजाइगस है, ये देखें ये हेट्रो है, कैपिटल कैपिटल स्मॉल स्मॉल ये हेट्रो है, लेकिन इसमें एक कैरेक्टर तो देखिए डोमिनेंस कर रहा है ना, इसलिए बाकी दूसरा रिसेसिव है, इसलिए ये भी क्या होगा, राउंड भी होगा येलो भी होगा, राउंड येलो, ये राउंड होगा येलो होगा, राउंड येलो, राउंड होगा येलो होगा, ये देखिए राउंड येलो, ये देखें ये रहा, ये क्या है, रिंकल ग्रीन, रिंकल ग्रीन। अब ये भी छोटे, ये भी छोटे, रिसेसिव रिसेसिव, ये देखें ये एक आर बड़ा है ना, एक आर बड़ा मीन्स क्या है, दूसरा बेशक छोटा है, लेकिन ये क्या है, आर मीन्स क्या है, राउंड, तो ये राउंडेड है, लेकिन एक भी वाई कैपिटल नहीं है, it means क्या है, ये क्या है हमारे पास, ग्रीन है, येलो नहीं है। येलो वाई जो है, अब यहाँ देखिए दोनों आर हैं, यानी रिंकल है, मीन्स क्या झुर्रियों वाला है, और वाई क्या है, वाई किसको जाहिर कर रहा है, येलो को, तो आप देखिए एक वाई कैपिटल है मीन्स येलो। समझ गए ना बेटा आप बात। बात यह है कि जो कैपिटल है वो डोमिनेंट को दिखा रहा है और जो स्मॉल है वो रिसेसिव को दिखा रहा है। अब यहाँ देखिए इसमें ये भी हेट्रो है, ठीक है, ये भी हेट्रो है, ये भी हेट्रो है। आप देखें इसमें ये होमो है, देख रहे हैं होमो, होमोजाइगस, तमाम कैपिटल हैं, ये देखें तमाम स्मॉल हैं, ये भी होमोजाइगस है। और है कोई ऐसा? और कोई नहीं है, किसी में कोई कैपिटल कोई स्मॉल, तो वो क्या होंगे, वो हेट्रोजाइगस होंगे। ये हमारे पास क्या है, अब जो हमने आपको बताया कि फर्स्ट जनरेशन में क्या होगा, फर्स्ट जनरेशन में ऐसा ही होगा कि तमाम के तमाम जो है वो कैसे होंगे हमारे पास एफ वन जनरेशन में। ये देखें यहाँ पर दिखा रखा है एफ वन जनरेशन में।
एफ वन जनरेशन हम आपको दिखा रहे हैं कि इसमें देखिए किस तरीके से, ये देखिए अभी आपको हम क्लोज करके दिखाते हैं ताकि आपको ये पता चले। ये देखें, ये नज़र आ रहा है, ये आपको आना चाहिए। होमोजाइगस एक जैसे, capital capital round, capital R means round, homozygous एक जैसे, स्मॉल स्मॉल मीन्स रिंकल। अब ये जो नेम है ये क्या फिनोटाइप है, फिनोटाइप, और ये जो है ये जीनोटाइप है, जीनोटाइप। क्रॉसिंग ओवर हमेशा जीनोटाइप में होती है, फिनोटाइप में नहीं होती। ये क्या है, ये इसकी गैमेट्स हैं, ठीक है। ये क्या है, ये जीनोटाइप है। अब देखिए जब क्रॉसिंग ओवर हुआ तो क्या कैपिटल स्मॉल मीन्स क्या है, आप देख रहे हैं कि जनरेशन में क्या होगा, फर्स्ट फेलियल जनरेशन में आप ये देखें capital small capital small capital small means जितने भी गैमेट होंगे ये देखें सब के सब क्या होंगे, और कैपिटल आर मीन्स क्या, राउंड, राउंड होंगे, क्योंकि उसमें एक भी कैपिटल आ जाएगा तो वो कभी भी रिसेसिव नहीं कहलाएगा, वो डोमिनेंट कहलाएगा। ठीक है बेटा, ये बात आपको समझ आई। ये हमारे पास क्या था, ये, ये था पुनेट, हमारे पास था पुनेट स्क्वायर, जिसमें कि हम बताते हैं कि ये किस टाइप का काम हो रहा है। ठीक है, पुनेट में पुनेट स्क्वायर हम आपको बनाने बताने का बताएंगे, इसका बनाने का तरीकाकार भी बता देंगे। ठीक है बेटा, अभी आप देखें यहाँ पर हमारे पास क्या है, आगे जो हमने आपको बता रखा है उसमें आप देखें called the pure breeding plant. उन्होंने क्या कहा यहाँ पर, produce all offspring own phenotype, यानी सब के सब देखने में एक जैसे थे। अपॉन द सेल्फ फर्टिलाइजेशन, उनकी सेल्फ फर्टिलाइजेशन हुई, is called the true pure breeding. उसे क्या कहेंगे, ट्रू कहेंगे और प्योर ब्रीडिंग कहेंगे। ठीक है, round seed shaped self fertilized, उन्होंने दोबारा से उन्होंने सेल्फ फर्टिलाइज करवाया। ऑल ऑफ स्प्रिंग आर राउंड, तमाम के तमाम राउंड थे। ठीक है, इसके बाद the parent as well as offspring, जैसा पेरेंट था बिल्कुल वैसा ही उसका ऑफ, ऑफ स्प्रिंग मीन्स उसकी औलाद, उससे पैदा होने वाले कैसे थे, ट्रू थे और प्योर थे, ट्रू थे और प्योर थे। ठीक है, ये था। इसके बाद देखिए क्या किया गया, रिपीटेड उसने किया, रिपीटेड सेल्फ फर्टिलाइजेशन, आपस में ही उसकी जो ये हासिल हुए प्योर ब्रीडिंग, उसको दोबारा उसने रिपीट किया। नाउ सक्सेसिव जनरेशन, सक्सेसिव उसको जनरेशन मिली। ट्रू ब्रीड था, ट्रू ब्रीड में उसने मेंडल स्टडी सेवन पेयर्स और ट्रेट्स, उसके बाद उसने सात जो किरदार हैं कैरेक्टर, वो उसने उसमें सेवन जो कैरेक्टर है उसकी खसूसियात है उनको उसने स्टडी किया। कॉल द मेंडेलियन पैरामीटर, उसका वो मेंडेलियन पैरामीटर रहा। फॉर ईच कंट्रास्टिंग फिनोटाइप, तमाम के कंट्रास्ट क्या थे उसने फिनोटाइप को स्टडी किया। Develop in the true breeding plant. In second step, second step में उसने क्या किया, हाइब्रिडाइजेशन, हाइब्रिडाइजेशन में उसने क्रॉस फर्टिलाइजेशन करवाई।
क्रॉस में आपको मालूम है मीन्स क्या होता है क्रॉस? क्रॉस ये होता है कि एक पर्पल उसने लिया और एक वाइट लिया। देखिए ये सेल्फ था, सेल्फ पर्पल और पर्पल फ्लावर के दरमियान या वाइट और वाइट फ्लावर के दरमियान। और ये देखिए ये सेकंड में उसने क्या किया, क्रॉस मीन्स क्या, पर्पल को वाइट के साथ या वाइट को पर्पल के साथ उसने क्रॉस किया। Between two individual contrasting phenotype. अब क्या कंट्रास्टिंग फिनोटाइप था और उसके बाद क्या है, क्रॉस फर्टिलाइजेशन करवाई तो कैसा बना, round between two individual contrasting phenotype. ये भी कहते हैं देखने में एक जैसे थे, फिनोटाइप थे। इसके बाद क्या है, उसने क्या किया, Monohybrid cross. अब क्रॉसिंग उसने करवाई लेकिन उसने एक कैरेक्टर लिया, या तो वो कैरेक्टर कलर का था या वो हाइट का था या राउंड और रिंकल का था, यानी एक कैरेक्टर होगा। अब देखिए और क्रॉस, क्रॉस उसने किस में करवाया है, round shape and the yellow colour. उसने कहा शेप एक तो राउंड होगी और येलो कलर होगा, मीन्स क्या राउंड डोमिनेट कैरेक्टर है, येलो भी डोमिनेट कैरेक्टर है। प्लांट विथ रिंकल यानी झुर्रियों वाला और ग्रीन कलर्ड, ग्रीन कलर से उसने यानी दो दो कैरेक्टर आ गए ना, देखिए round yellow wrinkle green, two character आ गए, इसे डाई हाइब्रिड क्रॉस उसे कहा गया। और स्टडी में क्या है, उसने क्या किया, यानी उसने ये देखा कि उसको स्टडी में सिंगल ट्रेट में कौन सा रेशो मिलता है और डाई हाइब्रिड में जहाँ टू कैरेक्टर उसने करवाए हैं क्रॉस तो उसमें उसको क्या रेशो मिलता है। ये है, इसे मेंडल्स लॉ ऑफ इनहेरिटेंस कहते हैं। अभी हमने मोनोहाइब्रिड नहीं किया है, हम मोनोहाइब्रिड करेंगे तो आपको क्लियर पता चल जाएगा कि क्या होगा, और फिर हम डाई हाइब्रिड करेंगे तो भी आपको पता चल जाएगा कि उसमें क्या होगा। अभी आप देखें मोनोहाइब्रिड, मोनोहाइब्रिड में क्या है मेन बातें, यानी क्या इसमें इनहेरिटेंस ऑफ सिंगल ट्रेट, क्या चीज़, सीड शेप, शेपली क्रॉस, उसने उसको क्रॉस करवाया, किसके साथ क्रॉस करवाया, cross a pure breeding round seed, pure breeding round seed के साथ उसने क्रॉस करवाया। प्योर मीन्स दोनों कैपिटल आर आर, ठीक है, और small R R. Shape of plant hybridization observe F one first filial generation में क्या होगा, ओनली वन पेरेंटल फिनोटाइप, सारे पेरेंटल फिनोटाइप जैसे थे, एक भी चेंज नहीं हुआ। फर्स्ट फेलियल जनरेशन में उसने देखा ऐसा ही होता है कि ऐसा हुआ, लेकिन क्या है, round seed entirely individual exhibiting only one parental phenotype. इसके बाद when generation Interbreed self fertilized the offspring of the क्या हो जाएगा? F two F two second filial generation. उन्हीं की जनरेशन से जो हासिल हुए वो सेकंड फेलियल जनरेशन कहलाएंगे। उसमें हम आपको सिखाएंगे फिर कि रेशो किस तरह से निकलेगा। रेशो मीन्स क्या है, थ्री रेशो वन आया। कैसे आया देखें, थ्री रेशो वन में क्या है, one individual had the phenotype, एक फिनोटाइप था inherited in wrinkle seed shape, wrinkle seed shape में। देखिए फिनोटाइप किस तरह से था, अभी आप यहाँ देखिए, हमने आपको ये अभी दिखाया था, हम दोबारा आपको दिखा रहे हैं ताकि आप फिनोटाइप और जीनोटाइप में फ़र्क पहचानें। देखिए क्या एफ टू में रेशो यहाँ पर देखें, अभी हम यहाँ पर आपको ये दिखाते हैं, ये देखें बेटा, ये है ऐसा, ये देखें ये रहा, ठीक। ये देखें होमोजाइगस, होमोजाइगस में क्या होगा, कैपिटल कैपिटल है या स्मॉल स्मॉल है। देखिए राउंड राउंड रिंकल रिंकल, जब गैमेट बने तमाम गैमेट कैसे थे, राउंड सीड था, तमाम राउंड थे, और तमाम राउंड को जब उसने क्रॉस करवाया तो कैसे बने, इसमें एक आर है, it means ये कैपिटल आर डोमिनेट कैरेक्टर जाहिर होगा। अब इसमें रिसेसिव है सही, लेकिन वो नज़र नहीं आएगा, वो क्या है फिजिकली देखने में, यानी फिनोटाइप वो बड़ा नज़र आएगा। ये भी फिनोटाइप वो क्या है राउंडेड, are means क्या है राउंड नज़र आएगा, ये राउंड नज़र आएगा, लेकिन उसके अंदर कैरेक्टर है रिंकल का। उसे जब इन्हीं को दोबारा क्रॉस करवाया है तो दोबारा क्रॉस करवाने पर आप देखें क्या रेशो आया है, यानी रेशो आप देख रहे हैं राउंड राउंड रिंकल, रेशो ऐसा आया कि ये देखें एक में कैपिटल आर आर, ये क्या है हमारे पास, अब ये देखें ये प्योर आ गया, प्योर, ये प्योर गैमेट आ गया, और देखें ये प्योर गैमेट आ गया, मीन्स ठीक है ये भी होमोजाइगस है, ये भी होमोजाइगस है, ये देखें ये हेट्रो है, ये हेट्रो है, एक कैपिटल एक स्मॉल, तो रेशो इसका क्या बना गैमेट्स का, यानी हम इसमें प्योरिटी का अगर रेशो बनाएंगे तो one ratio two ratio one, ठीक है। अब ये कौन सा रेशो है, देखिए आपको आर कैपिटल, ये इंग्लिश के जो हुरूफ है ना, जो हमारे पास अल्फ़ाबेट हैं, ये जीनोटाइप कहलाएंगे। जीनोटाइप रेशो क्या बना, one ratio two ratio one, ये जीनोटाइप बना। अब फिनोटाइप रेशो देखिए क्या है, फिनोटाइप रेशो ये भी दिखने में राउंडेड होगा, ये भी दिखने में राउंडेड होगा, ये भी दिखने में राउंड होगा, लेकिन ये रिंकल होगा क्योंकि इसमें एक कैरेक्टर राउंड है और एक रिंकल है। तो जब ये राउंड कैरेक्टर होगा, ये डोमिनेट कैरेक्टर है, ये रिसेसिव को जाहिर ही नहीं होने देगा, तो ये डोमिनेट ही रहेगा। अब देखिए ये कौन सा है, ये हमारे पास, अब ये कौन सा आ जाएगा देखने में, देखने में, यानी ये फिनोटाइप कैरेक्टर होगा, फिनोटाइप जो देखने में नज़र आ रहा है। इसके बाद है परसेंटेज, ये क्वेश्चन आते हैं एंट्री टेस्ट में। परसेंट देखिए, परसेंट क्या है, ट्वेंटी फाइव परसेंट क्या होगा? Dominant character. Twenty five percent देखें क्या है? रिसेसिव कैरेक्टर। और फिफ्टी परसेंट क्या होगा? ये हमारे पास हेट्रो होगा, यानी कि इसमें डोमिनेट एंड रिसेसिव होगा। अब इनको हमें किस तरीके से यहाँ बताना है, देखें यहाँ साइड में यहाँ बता रखा है, आप देखें ये रहा कि एफ टू जनरेशन में थ्री रेशो वन होगा, यानी राउंड होंगे, रिंकल होंगे। इसके बाद यहाँ देखें आपको ये बताया कि इसके नीचे यहाँ पर आपको ये सब देखें दिखा रखा है कि क्या बनेगा ये, ठीक है। और सीड भी आपको बता रखे हैं। और ये एफ थ्री जनरेशन होगी, अभी हम एफ थ्री तक नहीं पहुँच रहे, अभी हम यहाँ तक पहुँचे हैं। इतना समझ में आया बेटा? बाकी इसके बारे में जो डिटेल होगी वो हम आपको फिर बताते हैं। हमने अभी जो आपको काम की बातें बताई हैं, आपने वो बातें याद रखनी है, उनको आपने मिस नहीं करना है। आपने इसकी परसेंट याद रखनी है कि क्या है, परसेंट के अलावा आपने क्या याद रखना है, परसेंटेज याद रखनी है, रेशो आपने याद रखना है, ठीक है। इनका रेशो आप बताएंगे कि कौन सा है, डोमिनेंट और हेट्रो और होमो को आपने याद रखना है, ये चीज़ें आपने याद रखनी है। और हमने आपको बताया कि जीनो और फिनोटाइप क्या होता है, जीनो किस में आएगा, फिनो देखने में लगेगा वो जैसा आपको नज़र आ रहा है, और फिनो कैसा होगा हमारे पास देखने में होगा, और जीनो कैसा होगा, इंग्लिश के जो हरूफ हैं टॉल, स्मॉल, राउंड, रिंकल, ये सारे क्या हैं, capital T, small T, capital R, small R, ये किस में आ जाएंगे, ये सारे के सारे जीनों में आ जाएंगे। जीनो यानी उनके क्रोमोसोम्स के अंदर में जो जीन है ये वो ज़ाहिर होगी, ठीक है बेटा। इसके अलावा आपको और जिस किसी चीज़ की ज़रूरत हो, कोई चीज़ समझ ना आए तो वो आप हमसे ज़रूर पूछ लेंगे। और चैनल को लाजमन सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। इसके नेक्स्ट आगे मज़ीद जो इसके होंगे कैरेक्टर और जो हमारे पास इसकी जो डोमिनेंस के लॉज हैं वो तमाम लॉज हम आपको इसी डिटेल से बताएंगे। तो आपने ये बातें याद रखनी है, रेशो याद रखना है, ठीक है। और उसके बाद जीनोटाइप क्या है इनका, फिनोटाइप क्या रेशो है, ठीक है, जीनोटाइप क्या रेशो है, फिनोटाइप क्या रेशो है और परसेंटेज क्या है, ठीक है। हम दोबारा से रिपीट कर रहे हैं, देखें जीनोटाइप रेशो क्या बन रहा है, जीनोटाइप रेशो क्या है, one ratio two ratio one. Phenotype क्या है, थ्री रेशो वन फिनोटाइप हो गया, ठीक है। परसेंट क्या है, twenty five percent, fifty percent and twenty five percent. समझ गए, ये आपने याद रखना है और मेहनत करें, लाजमी परवरदिगार कामयाब करेगा। और जेनेटिक्स बहुत आसान है अगर आप गौर से समझें, और बहुत मुश्किल है अगर आप इसको ना समझें तो, ठीक है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा और पढ़िएगा। ओके, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।